हलो गुद मॉनिंग कैसे हो आप सब लोग आप सब अच्छी होंगे जहां पर भी होगा मैं भी अच्छी हूँ आज मैं आपके सामने एक और रसीपी लेकर आई हूँ बैंगन की सबजी सब्सक्राइब लेकिन जैसे मैं बना रही हूँ अगर आप लोग वैसे ट्राइब करें हैं वह नहीं मिलते हैं यहां पर ना यहां पर सिर्फ एक की एक नहीं दो तरह की मिलती है तो डार्क वाले जो जैसे इंडिया में कलर होता है वह एक लाइट वाला बिल्कुल ना लाइट वियोला कलर ना वसी दो तरह की होती है तो मैं उसी की सब्सक्राइब बनाने जारी तो मैंने सुचा चलो आप लोग के साथ भी शेयर किया जाए ताकि अगर इस तरीके से बनाए तो बैंगन सभी को उच्छे लगने लग जाए तो फिर आए चलते हैं मैं दिखाती हूं आपको कि मैं उसमें क्या-क्या चीजे डालती हूं बैंगन की सब्जी में न तो फिर चल अद्रक तोड़ा सा था मासालो में मैं ळूँगी नॉर्मल मासाले है मेरे सब्से पहले नमक, मार्श जरूरी है जो जीरा, लाल मिर्ची पाऊडर, गरम मसाला, हल्दी पाऊडर, धन्या पाऊडर और हाए हिंग यिंग यजरुर्णी बैंगनिसौनाव ह्याइ प्रिशा त तो बस यही नॉर्मल मसाले हैं इसके बाद मैं आपको दिखाती हूं कि अब मैं क्या करांगी तो सबसे पहले ये मैं बंगान दो दो लिथी हूं ऑनको बताती हैं कि फिर क्या करना है तो सबसे पहले मैंने तेल गरम करने के लिए रख दिया है और अब मैं इस बैंगन के चार पीस कर लूँगे तो यह चार पीस करके इसको हम इस साइड से कड़ाई में डाल देंगे और पांच मेंट के लिए इसको ऐसे ही हम इसको पुराई कर लेंगे ज्यादा ताइम नहीं लगेगा सिर्फ पांच मेंट लगेंगे तो अभी मैं आपको पांच मेंट के बाद दिखाती हूं तो यह देखो मेरे बैंगन पूरा फ्राई हो चुके हैं यह मैं आपको दिखा देती हूं यह देखो ऐसा ब्लैक पना शुरू हो जाए तो समझ लेना यह देगां वर्लैंगर के ज़ए कानक Cette की नगाव मरत कके हैं आप सॉथah भी टॉस अभी मेरे पास जो दूसरा बहुश्या में उसको फ्राई कर लेती हूं फिर दिखाती हूं तो देखिए मेरे सारे बहुश्या मेन फ्राई वा चुके हैं और ब्लेक हो गए तो समझ तो यह मैं सारा निकाल के एक साइड में रख लेते हूं प्लेट में और अभी हमें पता है क्याकर देख्यों सब्सक्राइब यह भी हमें इसी में डालके फ्राइब नगी नर चीला था यह भी मैं में आधा फ्राई कर देती हूं इसा ही अई रहा ल स्राइफ और जब द wrayou- भी मुझे यह दोरा ही करना transferring दे लग फोड़ा सा में दॉर्डार करना है कि अ़िछ पर दोक है किसका ल О辉क पर क्यों जोट इसका तूराइन तो तो तुमाटर बुनने में थोड़ टाइम लगेगा अदरवाइस तो हमारा यह सब तयार है इसके ब्लाक हो जाएगा डरिया नहीं है यह पग गया है इंदर से न तो अभी तमाटर को बस दो में तो और हम जब तक कर लेते हैं इसके बाद हम जा करेंगे इसके बाद हम यह सार बाद मिशकिल नहीं होता और फिलके उतारके हम एक बावल में निकाल लेते हैं यह जब देखे ये मैंने बैंगम को छील लिया है पूरा चील के और इसको मैश कर लिया और जो टमाटर मैंने भुना था उसको भी मैश कर लोगी एक साथ सब को यह सारा जो भी लसन फ्राइब किया था उसको भी हम इसी में मैश कर देंगे यह मैने तीन और एक बचा लिया था वह बाद के लिए तो हम इसको मैश कर देंगे जो भी लसन वगयरा जो हमें दिया है चोटा-चोटा तो कि जो इसका अलग से फ्लेवर आता है ना कच्छा हलका पका हुआ और कच्छे वाला लसन वाला वह सब्जी में एक अलगी टेस्ट देगा आपको तो यह मैंने देखिए तमाटर के साथ बैंगन को बिल्कुल अच्छ करते कि पूर्ची आसब निक्स करते है इस तरह से बनाएंगे तो आपको यह सब्जी बहुत तेसी लगेगी इस दम रेस्टरेंट वाली न और जो यह हरी मिर्चि है जो यह हरी मिर्चि है इसको भी मैं इसमें काट देती चोटा-चोटा ऐसे ही कच्छा ने काट तो आप चोटा चोटा आसे ही इसके अंदर काट लेती है ऐसे दिख रहा है हूं मैं बाद के लिए भी रखती हूं और हां अगर आप चाहें तो इसको कम ओईल में भी फ्राइब कर सकते हैं यह आपके पर डिपैंड करता है कि आपको कैसे करना है तेस्ट दोनों में एक जैसा आएगा अगर आप डिप फ्राइब करेंगे तब भी तो वह आपकी मर्जी है आ कर देती हूं कि आप इसमें लाल देते हैं कि आए दो चम्मच के करीबी आइल होगा तो थोड़ा सा गरम कर लेते हैं कि आए अगरम होगा तो हम अपने जीरा डाल देंगे पर ले एक मिनिट अ जो मैंने हरीमिट्च ली थी उसको भी मैं दो पार्ट कर दूंगी जो लसन दिया था इसको भी मैं छोटा-छोटा काट लूंगी इसमें पेस्ट भी डा सकते हैं लसन अद रखका ना लेकिन मुझे थोड़ा ऐसे इच्छ लगता है थोड़ा खड़ा खड़ा अभी मैं इसमें डाल देती हूँ लस जीरा सॉरी है जीरा इसके बाद में डाल दूंगे रसन गयास को बिल्कुल कम कर लें बना ये सब जल जाएगा कर दोड़ा जाएगां एक घड़ा को भी माझना एक प्राइब तैर डवो जाएगाना शरी को पाल जाएगा जाएथ business चिली फ्लेट, लाज मिट, अलडी जो नहीं आपको पारे सारी मसाली दिखाएते उस सब मुट में डाल देंगे मिट आपके इसाब से कम जादा कर सकते हैं, नमाज मिट मसाले जो भी आपको कम जादा करें हो आप कर सकते हैं तो थोड़ा सा तेज कर देते हूं, अब में डाल देती हूं, यह जो मैश करके टमाटर, लसन और बैंगन जो रखा था वो मैश में साड़ा मिश कर देता हैं अब इसको जादा पकाने के जरूरत नहीं पड़ेगी, इसना पकाना के मसाले आपसे मिश हो जाएंगा यह जाएंगन तो पूरी प्राइब होने में ही पप शुक्रिया ना, इसलिए रखी को मसाले मिश कर देता हम पका देंगे इसको दो मेट के लिए पका लेते हैं और ढ़के रख देते हैं ताकि यह जल्दी से पग जाएंगे इसको दो मेट के लिए ढ़क देते हैं और गैस को थोड़ा सा कम कर देते हैं को मेट हो गए है और पुरा ओयल बाइमन बिल्तुल अलग है तो इसका ही हमारा बाइमन की सब्सक्रिक बाइन पुक्ली है जास को कटें जोन और लास्ट में हम इसको क्या रख देंगे जो हमने अधरक काता था हम ऐसे कच्छा डाल देंगे आकचा। को में दिखा तियों लास्ट में क्या करना है और बश्रास्ट में क्या करेंगे हैं सब्सरे लास्ट में करेंगी इसरे में धनीया यह तो आप जितना वर्जी डाल सकते हैं दनिया तो ग्रीन ग्रीन उतना यह अच्छा लगता है कि दाल दिया है तो सबसे लास्ट का काम नहीं दाता है दनिया डालने का और मेरा पहेंगल की सब्जी बन गई है तो देखिए यह मेरी बैंगन की सब्जी बन गई है और देखने में एक दम बिलकुल अच्छी लग रही है और खुजबू भी इसकी बड़ी अच्छी आ रखी है तो जैसे मैंने बनाया बैंगन की सब्जी तो आप भी टाई कीजिए एक बार और बनाईए और फिर मुझे ब कीज़ए तो वो कभी मेरी बार सब्जी के सब्जी को वैड़ वे अगर कें लायक कर दिगया और चैका सम्छी बनाईए हो तो थावी बता दिएस बनी up लोग की सब्जी रह डागो जरूर करें आप यह बना के देखेंगे तो आपको पसंद आएगी काफी ना तो फिर मैं मिलती हो किसी नेक्स वीडियो में इटली का कुछ और चीज दिखाते हुए कुछ और बाते बताते हुए और कोई अच्छी सी रेसिपी अपनी दिखा शेयर करते हुए आप लोग के सा झाल झाल